आज कल सुबह चार बज़े अलारम बजने से पहले ही नीद खुल जा रही है क्योंकि यादत पढ़ गई है तो सबसे पहले तो गरम पानी पी लेते हैं ताकि नीद पूरे तरह से खुल जाए और लास्ट व्लाग में कई लोग ने कमेंट किया था कभी है रमजान का मैंने चल लगे होंगे अचीनी थोड़ी सी जादे पढ़ गए थी इसलिए मीठी हो गए थी समय और सेरी का टाइम था चार बच के 57 मिनट पर लेकिन मैं चार बच के 45 मिनट पर ही कम्प्लीट कर लिया था और अभी सुबह के पांच बजने वाले हैं इतनी समय सोने का कोई मतलब रहत करके आते हैं जैसे कि नेशनल पार्क, बायोस्फेर, टाइगर रिजर्व, इलिफेंट रिजर्व, रामसर साइट यह सब भी मैंने कर लिया था जियोग्रफी और इंवार्मेंट के परस्प्रेक्टिव से जो लोकेशन करेंट में रहती है वो इंपॉर्टेंट हो जाती है कि उस लोकेशन पे कौन सा इंपॉर्टेंट लैंड फार्मस है या फिर इंवार्मेंट के अकॉर्डिंग कौन सी बायो डैवर्सिटी है या कोई स्पेशल स्पेशीज वहाँ पर पाई जाती है तो इस तरह से वो इंपॉर्टेंट बन जाता है तो यह सेशन साड़े साथ मैंने कंप्लीट करके छट पे आ गया था थोड़ी देर के लिए संराइज हो गया था और हलकी धूप भी निकल गए थी उसके बाद नीचे आके मैंने घर का अपना बेसिक काम किया साफ सवाई करना बरतन दुलना बिस्तर साही करना और सुबह में जिम नहीं जा रहा हूं स इसलिए मैं साड़े आट बेस तक नहां भी लिया था उसके बाद आदे घंटे मैंने अपना रिलीजियस होली बुक भी पड़ा अब यह नहीं करना वीडियो में तो दिखाया नहीं है तो मैंने वीडियो में कभी नहाते भी नहीं दिखाया इसका क्या मतलब एच्छे मैं इस नहाया ही नहीं हूं ऐसा नहीं है कुछ चीजे परसन रखना चाहिए और जरूरी नहीं कि सब कुछ सोचल मीडिया पर रही अपलोड कर दिया जाए और उसके बाद मैं रेडी हो गया लाइबरेरी जाने के लिए अभी देको सुबह सुबह अदम सन्नाट आई है सबह न रिवीजन टेस्ट रिवीजन टेस्ट बस यहीं चलेगा लाइबरेरी आकर मैं आज कल एक ही सेशन लगा रहा हूं नौ बजे शाड़े नौ जब भी आता हूं कांटिनूर सेशन रहता है मेरा धाई बजे तीन बजे या साड़े तीन बजे तक क्योंकि बीच में मुझे कलचर का और यह मेरा सेकंड रिवीजन है फर्स्ट रिवीजन मेरा हुआ था जनवरी में उस टाइम पर मैंने 5 दिन में कमपेट किया था और इस बारी मेरा टार्गेट था कि 3 दिन में कमपेट करना है लेकिन यह हो जाएग का दो ही दिन में क्योंकि previous year question अगर देखें उसक इंचार टॉपिक मैंने आज complete कर लिया था आप सब के साथ एक छोटी सी information share करनी है regarding prep is app यह play store और app store दोनों पर available है इसमें सभी government exam जैसे की state exam state pcs, teaching, police upsc, defense, railways ssc, banking के mock test hindi और english दोनों language में available है इसमें आपको सभी exam के लिए live test भी मिल जाएंगे कुछ test free में भी available है और अगर आप annual subscription लेना चाहते हैं तो मेरा coupon code jave56 use कीजिए आपको only 199 में मिल जाएगा and you know upsc preparation में mentors का बहुत important role होता है so prep is provide करते हैं year long one to one mentorship program for 2025 for integrated preparation for prelims and mens by mentors जो upsc interview में अपीर हुए हैं इस mentorship program में बहुत से features हैं जैसे की detailed video calls, offline session, live test, test series, answer writing analysis and many more so if you are looking for a mentor description चेक कर लेना वहाँ पे link दिया हुआ है art and culture में important topic की बात करें तो sculpture, architecture, repository इस पे भी question बनते हैं और 2022 में तो question बन गया था medieval India period में funam word से और ये था विजन अंगर empire में भी ये word यूज हुआ है funam और दिनार art and culture में sectional test की बात करें तो अभी तक मैंने history का test लगाया नहीं है quality का दो लगा लिया हूँ और history का sectional test जाओंगा करोल बाग किसी दिन लियाओंगा क्योंकि अभी PT 365 भी ले आने है art and culture का भी और IR का भी आ गया है अब तो और ये paintings के कुछ topics हैं जो मैंने करे थे पहले ही मैं highlight कर चुका था आज मैं revision किया था और इसमें जो ancient time पे हैं ilora के हो गया सित्ता नमासल के हो पेंटिंग हो गया आरा मलाई हो गया इसमें न ये सब factual हैं अगर exam में याद रहा तो answer सही होगा नहीं तो फिर गलती होगा इसमें बहुत सारा रटना पड़ता है ऐसा नहीं कोई concept है जो समझ में आ जाए तो question साल हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं ये सब fact है तो ये तीन चार topic complete करने के बाद मैंने कुछ PYQ solve भी किया था उसके बाद मैंने कुछ mock question भी लगाये थे और mock question के लिए मैं ये कहूँगा कि authentic source से ही लगाना योगि जो authentic source से जो question रहते हैं वो exam point of view से बनाया रहते हैं unnecessary नहीं रहता है उसमें और जो topic आप exam में important नहीं है उसके mock up लगा रहे हैं क्या फाइदा उससे तो ये session मेरा complete हो गया था तीन बजे तक सवा तीन बजे से मैं फिर अब जा रहा हूँ रूम पे क्योंकि दो तीन बजे के बाद थोड़ा सा body tired सी हो जाती है अब यहाँ पर थोड़ा सा relax चाहिए होता है क्योंकि दो पहर बाद दो तीन बजे के बाद ऐसा feel होने लगता है कि यहाँ रोजा हूँ तो मैं रूम पे आ गया वापस थोड़ा देर relax करा उसके बाद फिर चार बैसे मैंने सुचा एक session और complete करते हैं मैं chair लगा के पंखे की नीचे बैट गया और यहाँ पे मैं लगा रहा हूँ art and culture का pt365 इसका मैं अभी print out लेकर नहीं आया हूँ market से जाने वाला हूँ करोल बाग ले आऊँगा तो यहाँ पे youtube पे मैंने देखा था art and culture का पूरा analysis दिया गया है धाई तीन गंटे में तो मैंने सुचा 1.2x पे कर लेते हैं और दो घंटे में यह complete कर लेते हैं चार बैसे लेके छे वे तक art and culture का pt365 एक तरह से मेरा यह reading ही हो रहा है जब मैं print out ले आऊँगा तो वो मेरा second revision हो जाएगा उसके बाद 6 बजे से मैंने इफ्तारी बनाने का सुरू किया चना रात का भी गोया हुआ था उसे fry कर लेते हैं fruits मैंने काटे थे इसमें था अनार, अंगूर, केला, पपीता और यह खजूर उसके बाद मैं छट पे आया अजान सुनने के लिए किसी किसी दिन हलका सा सुनाई देता है नहीं तो फिर नहीं सुनाई देता नहीं करता हूँ क्योंकि मुझे अभी जिम जाना रहता है तो साथ वज़ तक अफ़तारी कंप्लीट करने के बाद अब मैंने सोचा एक सेशन कंप्लीट कर लेते हैं और ये सेशन था मेरा news analysis का जो साथ वज़े से लेके लगबख साथ वज़ के 45 मिट तक कंप्लीट हो गया था कुछ मैंने नोट्स भी मनाया थे और न्यूज में जादे टॉपिक्स थे भी नहीं इसलिए जल्दी से कवर हो गया था अफ़तारी और जिम के बीच में एक गंटे का गयप रखना चाहिए नहीं तो फिर जो खाया हुआ रहेगा वो जिम में जाके निगल जाएगा इसलिए अफ़तारी में मैं हैवी करता भी नहीं हूँ फ्रूट्स ही रहते हैं जो एक गंटे में डाइजेस्ट तो नहीं बट सही हो जाता है और उसे एनरजी भी हमें मिल जाती है साइज करने के लिए तो अभी साथ बचिया 45 मेंट हो गया है अब चलते हैं जिम और 45-50 मेंट ही साइज करके वापस आ जाएंगे साड़े-8 में तक एक साइज कम्पलीट हो गए थी अब चलते हैं वापस रूम पे राश्ते से ही डिनर के लिए समा ले लेते हैं चिकन लेकपीस दो लिया था रोटी शिंपल डाल लिया था और ये रास्ते में IPL चल रहा है मैच तो ये रहा आज का हमारा डिनर रोटी, दाल, दो चिकन लिख पीस थोड़ा सा प्याज और चटनी जिम से आने के बाद वापस जो डिनर में मैं एक प्रोटीन सोर्स रखता ही रखता हूँ आज कल चाहर चिकन हो गया मटर पनीर हो गया या फिर अंडे हो गए इससे थोड़ा सा जिम के बाद जो हमारी बाडी टायर्ड हो जाती है वो रिलेक्स इससे मिलता है प्रोटीन सोर्स से तो डिनर कंप्लीट मैं कर लिया था लगबग 9 बज़े तक उसके बाद मैंने लास्ट सेसन अपना लगाया था सीसाइट का इसमें मैंने आर्सी के आठ नो पैसेज सॉल्व किये थे क्योंकि कल सीसाइट का मेरा दो सेसन लगा था तो आर्सी रह गया था वो आज मैंने कंप्लीट कर लिया है तो बस आज का व्लोग यहीं पे करते हैं खतम, I hope अच्छा लगा हो लाइक सब्सक्राइब मन हो तो कर देना बागी जब लोग अच्छे से पढ़ाई दिखाई करो सिहत का ध्यान रखो फिर भी लेंगे अगले व्लोग में बाई बाई